सर्वे भवंतु सुखिन। अपने मन को अब तू मना ले, शुद्ध स्वरूप को लक्ष्य बना ले। भाग-8। जो गुरू उपदेश के अनुरूप हो ग्रहण करें। अंत में तेरे साथ क्या आया, मुझको छोड़कर तूने क्या पाया। हमारे द्वारा संचित किए गए कर्म अथवा ज्ञान के अतिरिक्त ऐसा कुछ भी तो नहीं जो हम इस संसार से अपने साथ ले जा सकें। एक व्यक्ति ने कोशिश की, वह मरने से पहले सोने की मुहर निगल गया और जब जलाया गया तो उसके जलने के दौरान वे मुहर उसके पेट में नजर आई। इसी तरह काशी करवट के नाम पर भी लोगों को मूर्ख बनाया गया कि आप धन रूपा पैसा रखकर अपने शरीर को आरे से कटवा लें और आपका शरीर आरे से कटने के बाद आपकी जेब में रखा हुआ धन आपके साथ चला जाएगा। लेकिन उस धन का फायदा उन लोगों ने उठाया जिन लोगों ने यह नाटक रचा था। तैराकों की मदद से वह धन निकलवा कर उन्होंने ऐशो आराम का जीवन जिया। इसी तरह पोप के संबंध में वर्णन है कि जो पोप के पास धन जमा करवाकर उनके हस्ताक्षर युक्त हुंडी लिखवाएगा, उसकी मृत्यु के बाद जब वह स्वर्ग में पहुंचेगा तो वह धन उसे वापस मिल जाएगा। भोले भाले लोग ऐसे लोगों के बहकावे में आ जाते हैं। गुरु नानक जी ने धनवान शिष्य को एक सुनी दी और कहा कि अगले जन्म में वापस दे देना। धनिक ने कहा कि मैं तो जल जाऊंगा, फिर यह सुनी तो यहीं रह जाएगी, मैं आपको कैसे वापस दे सकूंगा। तब गुरु नानक जी ने समझाया कि जब कुछ नहीं ले जा सकते तो इस धन का सदुपयोग करो, जरूरतमंदों की मदद करो। एक कंजूस व्यक्ति था, उसने बहुत सारा धन जोड़ रखा था और उसे भूमि में गाड़ रखा था। रोज देखने जाता था कि कहीं गायब तो नहीं हो गया। वह नौकर का भी शोषण करता था, बहुत कम पैसे देता था। एक दिन नौकर ने देख लिया और धन चुरा कर ले गया। कंजूस ने राजा से शिकायत की। राजा ने कहा कि वैसे भी तुम उस धन का उपयोग तो करते नहीं थे, तो अच्छा हुआ तुम्हारा रोज रोज देखने का झंझट खत्म हुआ और नौकर को भी तुम जैसे कंजूस से छुटकारा मिल गया। तो आज ऐसे धन को सूंघने वाले भी इस संसार में देखने को मिल जाएंगे जो जीवन भर पैसा जोते हैं और मरने के बाद सब पीछे वालों के लिए छोड़ जाते हैं। ना तो वे वह पैसा खुद पर ही खर्च करते हैं और ना ही किसी जरूरतमंद के ऊपर ही खर्च करते हैं। लगातार 9।